Hello everyone and welcome to English Learning Camp. आज हम पढ़ने लगे हैं English में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले phrasal verbs के बारे में। वीडियो की जानिब बढ़ते हैं, let's start. हमारा पहला phrasal verb है लुक अराउंड। लुक अराउंड इसका मतलब होता है to visit a place and look at the things in it. किसी जगह को विजिट करना और उसमें चीज़ें देखना। We have twenty minutes to look around. हमारे पास ट्वेंटी मिनट्स हैं कि हम इस जगह को विजिट करें और इसमें जो भी चीज़ें हैं उसको देखें। I will spend all day looking around the city. मैं सारा दिन इस सिटी को विजिट करूँगा और इसमें जो भी चीज़ें हैं उसको देखूँगा। तो जब हमने ये मीनिंग देना है कि आप किसी जगह को विजिट करना चाह रहे हैं और उसमें जो भी चीज़ें हैं उसको देखना चाह रहे हैं, तब phrasal verb इस्तेमाल किया जाता है look around. Cut out. Cut out इसका मतलब होता है to make something by cutting. काट के कोई चीज़ बनाना, काटना का मीनिंग देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। She cut out the pictures from the newspaper. उसने न्यूज़पेपर में से पिक्चर्स काट दी। She cut the stickers from the magazine. उसने मैगजीन में से स्टिकर्स काटे। तो कट आउट का मतलब है काट के कोई चीज़ बनाना। Come along. Come along. Come along का मतलब होता है टू अराइव। अराइव कहते हैं आमद होने को या पहुंचने को। We are going to the party. हम पार्टी में जा रहे हैं। You can come along if you want. आप आ सकते हैं अगर आप चाहें। I think she will come along later. मेरा ख्याल है कि वो कुछ देर बाद आएगी। तो कम अलोंग का मतलब होता है अराइव, आना या पहुंचना। इसके बाद है find out. Find out to get information about someone और समथिंग। किसी इंसान के बारे में या किसी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन लेना, इसको कहते हैं find out. I am trying to find out what happened. मैं ये चीज़ जानने की, इंफॉर्मेशन लेने की कोशिश कर रही हूँ कि क्या हुआ था। I have not found out about her yet. मुझे अभी तक उसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं मिली है। तो जब आपने किसी इंसान के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है या किसी चीज़ के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन लेने की बात करनी है, तब phrasal verb इस्तेमाल किया जाता है find out. First form find, second form found और थर्ड फॉर्म भी इसकी फाउंड ही होती है। स्टे अप। स्टे अप इसका मतलब होता है रात देर तक जागना। To go to bed later than usual, देर से सोने के लिए जाना। Did you stay up late last night? क्या आप कल रात देर तक जागे थे? We stayed up till two P M. हम दो बजे तक जागे थे।
तो रात देर तक जागना या देर से सोने जाने के लिए phrasal verb इस्तेमाल किया जाता है stay up. First form stay, second form stayed, जिस तरह सेकंड सेंटेंस में लिखी हुई है, और थर्ड फॉर्म भी इसकी स्टेड ही होगी। इसके बाद है डैश ऑफ। डैश ऑफ इसका मतलब होता है to write something quickly. Quickly कहते हैं तेजी से, जल्दी से लिखने को। I must dash off a letter before I leave now. मुझे जल्दी से एक लेटर लिख देना चाहिए जाने से पहले। मुझे जाने से पहले जल्दी से एक लेटर लिख देना चाहिए। मस्ट यहाँ पे बता रहा है कि ज़रूरी है काम। ये एक मॉडल वर्ब है। अगर आप मॉडल वर्ब्स के बारे में पढ़ना चाह रहे हैं तो वीडियो का लिंक ऊपर आ रहा होगा। इससे आप मॉडल वर्ब को कितनी तरह से, कौन-कौन से रूल्स हैं, हर चीज़ इनके बारे में डिटेल से सीख सकते हैं। She has time to dash off a note for him. उसके पास टाइम है कि वो जल्दी से उसके लिए एक नोट लिख दे। तो जब हमने ये कहना है कि लिखने का काम जल्दी से किया जाए तब हम डैश ऑफ का phrasal verb इस्तेमाल करते हैं। Take off, take off, to remove something specially cloth. Take off your jacket, it is wet. अपनी जैकेट उतार दें, ये गीली है। तो उतार दें के मीनिंग के लिए हम टेक ऑफ का phrasal verb इस्तेमाल करते हैं। Please take off your shoes, मेहरबानी करके अपने जूते उतार दें। अब टेक फर्स्ट फॉर्म है, टुक सेकंड फॉर्म आएगी, टेकन थर्ड फॉर्म आएगी। अब ये आप पे डिपेंड करता है, आप प्रेजेंट टाइम की बात कर रहे हैं, पास्ट की बात कर रहे हैं या वी थ्री का इस्तेमाल किया जा रहा है। Take, took, taken. Put on, put on इसका मतलब होता है टू वेयर, पहनना का मीनिंग देने के लिए। Please put on your hat, मेहरबानी करके अपनी हैट पहन लें। She is just putting on makeup, वो मेकअप लगा रही है, तो मेकअप लगाने के लिए भी हम पुट ऑन का phrasal verb इस्तेमाल करते हैं, कपड़े पहनने के लिए भी या कोई मेकअप टाइप चीज़ लगाने के लिए भी। अगर हमने कोई हैट उतारने की बात करनी है फिर हम टुक ऑफ का phrasal verb या टेक ऑफ का phrasal verb इस्तेमाल करेंगे। ले आउट, ले आउट इसका मतलब होता है arrange in a certain way, जिस तरह एक मखसूस अंदाज में चीज़ें सजा देना। डाइनिंग टेबल पे हम एक मखसूस अंदाज में जो भी प्लेट्स या फोक या स्पून वगैरह लगा देते हैं ना, तो हम ले आउट कर देते हैं, एक मखसूस अंदाज में उनको अरेंज कर देते हैं। She laid out the designs on the table, उसने डिज़ाइन टेबल पर एक ख़ास तरीके से अरेंज कर दिए। She took pictures and laid them out, उसने पिक्चर्स ली और उन्हें लेड आउट कर दिया, यानी एक ख़ास तरीके से फैला दिया। फैला के मखसूस तरीके से रखने को हम ले आउट कहते हैं।
Skip out, skip out, to leave something या समबडी, छोड़ जाने के मीनिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। They just skipped out of the city, वो सिटी छोड़ गए। She skipped out with all the money, वो सारी रकम लेके या सारे पैसे लेके चली गई। तो स्किप आउट का मतलब होता है छोड़ देना, किसी इंसान को छोड़ देना या कोई चीज़ छोड़ देना। आई होप आपको इन सारे phrasal verbs की अच्छे से समझ आ गई होगी। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.